हेलो फ्रेंड्स, मैं आपका दोस्त डॉक्टर सुनील कुमार और आप देख रहे हैं Dr Kumar education clinic. बहुत सारे लोग लगातार एक क्वेरीज रखते हैं कि बार बार इन्फेक्शन हो जाता है, जलन होती है, दर्द होता है, तो आखिर ये क्या इन्फेक्शन है। तो आज हम बात करेंगे कि जो एनोरेक्टल इन्फेक्शंस हैं, यानी आज हम फिज़र के बारे में बात करेंगे, बवासीर, पाइल्स, भगंदर। तो आ, इसमें आ, सबसे बड़ी बात ये है कि जो आपका एनोरेक्टल पैसेज है, यानी कि वो रास्ता जहाँ से आपका स्टूल आ, स्टूल टट्टी पास होती है, उस रास्ते के कुछ कॉमन प्रॉब्लम्स हैं जो लोगों को होती हैं कि आपको पाइल्स हो सकता है, मतलब मस्सा बन जाता है, दाना बन जाता है, कि मेरी मस्सा दाना थोड़ा सा बड़ा हो जाता है तो स्टूल पास करने में आपको दिक्कत होती है, बैठने में दर्द होता है। दूसरी कंडीशन होती है कि आपको फिज़र हो जाता है। फिज़र से मतलब है कि आपको बवासीर, भगंदर, जो आप सुनते हो कॉमन एक वर्ड है, तो फिज़र एक कम्प्लीटली इन्फेक्शन होता है, यानी जो आपका पैसेज है, एनोरेक्टल पैसेज, जो स्टूल वाला रास्ता है, उसके अंदर आपको जलन होगी, आपको दर्द होगा और एक शार्प पेन जब आप स्टूल पास करोगे तो आपको महसूस होगा। <clears throat> फिस्टुला वाली कंडीशन ये होती है कि जो आपका पैसेज है, जो रास्ता है, उससे एक दूसरा रास्ता बन जाता है, एक कैविटी बन जाती है, एक थैलीनुमा स्ट्रक्चर बन जाता है, उसमें पस भरता है और फिर आपका फिस्टुला यानी जो फोड़ा है, जो फुंसी है, वो एक्टिवेट हो जाती है और उसके बाद देखते हैं आपकी वो खुद ही फट जाएगा या रिस जाएगा या ठीक हो जाएगा, लेकिन कुछ दिन के बाद फिर दोबारा से देखते हैं कि आपको जो आपका स्टूल वाला रास्ता है उसके बराबर में फिर दोबारा से वो बन जाता है और आपको दर्द होता है और ये चलता रहता है। तो आज हम स्पेसिफिक बात कर रहे हैं ट्रीटमेंट के बारे में कि यदि आपको बार बार इन्फेक्शन होता है, Anal Fissure आपको होता है, तो उसका क्या इलाज है और उसके क्या सिम्टम्स हैं, क्या कारण है। तो देखो, सबसे पहली बात यह है कि सिम्टम्स में आपको शार्प पेन होना, कई बार ब्लीडिंग के साथ पेन हो सकता है, बैठने उठने में आपको दिक्कत होगी और जलन होती है उसमें बहुत ज़्यादा। ये तो इसके सिम्टम्स हैं। कॉजेज़ में बहुत ज़्यादा मसाला चिकनाई वाला खाना खाना, पैक्ड फूड लेना, बहुत ज़्यादा अल्कोहल, बहुत ज़्यादा तम्बाकू, स्मोकिंग, यानी एसिडिक फूड का सेवन, चिकन मटन का सेवन ज़्यादा करना, ये सब, और constipation का बार बार होना, इन्फेक्शन का बार बार आना, ये सब कारण होते हैं। अब यदि किसी को इस तरह की कंडीशंस बार बार है तो फिर इसको कैसे रोका जा सकता है। देखो, यदि आपको इस तरह का कुछ होता है तो इमीडिएटली आप उसको समझिए और रोकने की कोशिश करिए, क्योंकि यदि आपने इसको ट्रीट नहीं किया, इसको प्रिवेंट नहीं किया, इसको मैनेज नहीं किया, तो कुछ समय के बाद क्या होगा आपको कि या तो आपको पाइल्स हो जाएगा, यानी या, या तो आपको दाने मस्से बन जाएंगे, या फिर आपको फिस्टुला हो जाएगा। क्योंकि ये एक फर्स्ट कंडीशन है, यदि इसको फर्स्ट लेवल पे ही रोक लिया जाए, समझ लिया जाए, बचाव कर लिया जाए, तो आप पाइल्स और फिस्टुला से बच सकते हैं।
तो इसका सही ट्रीटमेंट क्या है वो हम आज आपको बता रहे हैं। देखो, सबसे पहली बात यह है कि आप स्विच बात करें। स्विच बात से मेरा मतलब है कि आप टब में पानी डालें और उसमें पोवाडीन आयोडीन डालें फाइव टू टेन एम एल और नहाने से पहले आप उस टब में बैठें तो उससे आपका पूरा प्रॉपर क्लीनिंग होगा और आपको काफ़ी ठंडक लगेगी, का, काफ़ी पेन से भी आपको राहत मिलेगी और आप काफ़ी बेटर महसूस करेंगे। क्योंकि देखो, एनोरेक्टल जो पैसेज है उसको हम इंटरनली क्लीन नहीं कर सकते, तो बेटर ये है कि आप टब में बैठ जाएं <clears throat> और आपकी जो एनएस मसल्स हैं <clears throat> उसको अच्छे से होल्ड करें, खींचें अंदर और फिर धीरे धीरे उसको छोड़ें। तो ये क्लीनिंग भी होती है, सिकाई भी होती है और इससे आपको काफ़ी राहत मिलती है और एनोरेक्टल जो इन्फेक्शंस का रिस्क है वो भी कम हो जाता है। पहला तो ये करना है आपको। दूसरा, कोई भी उस तरह की क्रीम आप ले सकते हैं जिसमें मोस्ट कॉमन क्रीम एक तो सील्ड करके क्रीम आती है, सील्ड क्रीम आप ले सकते हैं, उसको आप दो बार लगाएं सुबह शाम। एप्लीकेटर उसमें होता है, उससे लगा सकते हैं या फिर आप फिंगर भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन आपको नखून नहीं होने चाहिए, नखून कटा हुआ होना चाहिए। आ, तो दोनों में से कोई भी एक क्रीम ले लें और सुबह शाम तीन से पाँच दिन आप उसको अप्लाई करें। और इसके बाद आता है कि एक एंटीबायोटिक का कोर्स भी आपको लेना पड़ेगा। ऑन ऑफ ओजेड या फिर ओफ्लॉक्स ऑर्निडाजोल, ये टैबलेट आप ले लें, एक टैबलेट सुबह शाम with a probiotic like Vizylac type of capsule, वो आप ले ले सकते हैं एक। और यदि आपको पेन होता है तो एक pain killer like a Zerodol P और एस पी, इस तरह की दवाई ये ले सकते हैं। तो फाइव डेज़ ये लीजिए आप, तो आपका जो ये फिज़र है, जो एनोरेक्टल पैसेज में आपको इन्फेक्शन है, ये बिल्कुल ठीक हो जाएगा। अब इसका बचाव क्या है? इसका बचाव ये है कि बहुत ज़्यादा ऑयली, स्पाइसी यानी गरम मसाले वाली चीज़ें, तीखी चीज़ें, पैक्ड फूड हैं, ये ना खाएं। आठ से दस गिलास पानी पिएं, प्रॉपर fiber diet लें। fiber diet से मतलब है एप्पल, पपैया, अमरूद, ये एक फ्रूट्स कोई भी एक शामिल करें। ये सब घोल खाएं, खिचड़ी, दलिया, पोहा खाएं, पानी अच्छे से पिएं और थोड़ा सा वॉकिंग भी करें और एक पॉस्चर में लंबे समय तक ना बैठे रहें। तो ये सारी चीज़ें हैं कि जो आपको इस तरह के इन्फेक्शन से बचाएंगी। प्लस constipation ना होने दें। यदि आपको constipation होता है तो उसके लिए कोई राइट लग्जेटिव आप ले सकते हैं। यदि आपको आ, स्टूल बहुत स्टिकी आता है, चिपक के आता है, अच्छे से पास नहीं होता, तो आपको fiber चाहिए, फिर आप इसबगोल ले सकते हैं डाइटरी fiber के साथ। और यदि आपको आ, स्टूल पास ही नहीं होता है, बहुत दर्द होता है, आ, तो फिर आप त्रिफला खा सकते हैं, हरड़ पाउडर ले सकते हैं। ये एक चम्मच रात को गर्म पानी के साथ सोने से दस मिनट पहले खाना खाने के लगभग हाफ एन आवर के बाद ये लें। तो इससे आप का जो डाइजेशन है वो भी रेगुलेट होगा, प्लस constipation भी नहीं होगा और रेगुलेट भी हो जाएगा। तो जितना आप सॉफ्ट रखेंगे स्टूल को उतना कम प्रॉब्लम होगी, क्योंकि फिज़र वाले जो पेशेंट होते हैं यदि उनको स्टूल हार्ड हो जाए तो पेन बहुत ज़्यादा होता है, सीवियर पेन होता है और ये कई बार बहुत प्रॉब्लम भी क्रिएट करता है। तो इसका ये मैनेजमेंट है, इसको इस तरह से डील करिए और इससे बचिए। यदि आपने फिज़र को यानी एनोरेक्टल जो पैसेज में जो चेंज है, जो बदलाव है, जो इन्फेक्शन बार बार आ रहा है, यदि आपने उसको प्रिवेंट कर लिया, उसको मैनेज कर लिया, उसको रोक लिया, तो फिर आपको पाइल्स या भगंदर होने की जो संभावना है वो मिनिमाइज हो जाएगी। So that is the only right management. I hope ये video आपको अच्छा लगा, तो video को सब्सक्राइब करिए, आइकन बेल हिट करिए और जो भी आपकी फीलिंग है वो हमें ज़रूर एक्सप्रेस करिए। Thank you very much and take care yourself.